नमस्कार, मैं उमा श्रीवास्तव आप सभी का इस चैनल में स्वागत करती हूँ। आज हम बताएँगे जैसा कि लोगों की कहते हैं तिल्ली बढ़ जाती है या क्या कहते हैं यकृत में खराबी आ जाती है, लीवर बढ़ जाता है, तो इसके इससे ये होता है कि बच्चे लोग जो होते हैं छोटे छोटे खाना पीना बंद कर देते हैं और बड़े लोग भी जैसे कि पेट दर्द वगैरह शुरू हो जाता है। तो इसका एक बहुत ही सरल सा हम उपाय बताएँगे। अगर आप ये करेंगे तो आपका जैसे तिल्ली यानी प्लीहा और लीवर वगैरह बिल्कुल सही रहेगा। और सबसे बड़ी बात है कि ये कोई नुक्स, जैसे हम कोई भी घरेलू उपाय बताते हैं औषधि, तो इसमें कोई भी नुकसान करने वाली चीज़ नहीं होती है। इसको हम लोग रोज़ाना जैसे कि कोई चीज़ होती है तो खाने में भी हम लोग प्रयोग करते हैं, तो ये कोई नुकसान करने वाली चीज़ें नहीं होती। तो इसी का हम एक उपाय बता रहे हैं जो कि आपके लीवर या प्लीहा तिल्ली बढ़ी होती है तो इसका साधारण सा घरेलू नुस्खा। लेकिन इसके पहले हम चाहेंगे थोड़ा सा अगर आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मेरे उपाय अगर पसंद आए तो सबको शेयर करके ज़रूर बताएँ, क्योंकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसका फ़ायदा उठा सकें। आपको ये करना है कि पुराना गुड़, पुराना गुड़ जैसा कि बाज़ार में मिलता है, एकदम लाल रंग का होता है और बड़ी सी इसकी गोल गोल बट्टी भी होती है जिसको इतना बड़ी साइज़ का। तो ये करना है कि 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 जैसे कि पुराना गुड़ लेना डेढ़ ग्राम, डेढ़ ग्राम का मतलब है कि एक चम्मच मान, एक चम्मच मान लीजिए, और एक बड़ी हरड़ जैसे पीले रंग वाली हरड़ आती है दो तरह की, एक काली होती है और एक भूरे रंग की होती है। तो हमको भूरे रंग वाली एक हरड़ लेनी है, पीली वाली, तो उसको कूट लेनी है। एक जैसे मैंने कूटी, फिर उसका गुठली निकल आती है, उसको गुठली हटा देंगे। फिर उसका जो छिलका बचता है उसको हम कूट लेंगे। यानी कि डेढ़ ग्राम गुड़ और एक पीली हरड़ का छिलका कूट करके जो चूर्ण बनेगा उसको मिला करके हम एक गोली बना लेंगे। इतने सम डेढ़ ग्राम और गुड़ में और एक हरड़ में एक गोली बन जाएगी। अब इस गोली को प्रातः सुबह हम इसको हल्के गुनगुने पानी में पी लेंगे, खा लेंगे मतलब। और ऐसे ही यही एक खुराक, एक खुराक शाम के लिए बना लेंगे। ऐसे हम कम से कम इसका प्रयोग चार पाँच दिन तक करेंगे। गुड़ और पीली हरड़ के छिलके का चूर्ण मिला करके आपस में दिन में दो बार गरम हल्के गुनगुने गरम पानी से सुबह शाम पिएंगे। तो इससे ये होगा कि हमारा जैसे कि किसी का भी तिल्ली है या लीवर है, जैसे प्लीहा भी बोलते हैं तिल्ली को, तो उसमें दिक्कत आती है, तो इसमें बहुत ही आराम मिलेगा, पेट दर्द ठीक हो जाएगा। और ये जैसा कि होता है कि गुड़ और हरड़ वगैरह सब लोग खाते हैं, इसमें कोई नुकसान करने की वाली चीज़ नहीं है। और मेरी बहुत ही साधारण से उपाय हैं जो कि लोगों के ऊपर आजमाए हुए होते हैं, वो जानकारी मिलती है तो हम आपको तुरंत बताते हैं। और ये साधारण से उपाय मेरे पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। नमस्कार।